दोस्तों, तमिलनाडु सरकार ने डुगोंग के लिए भारत का पहला कंजर्वेशन रिजर्व Palk Bay में बनाने का निर्णय ले लिया है। तो इसके साथ dugong as a species already UPSC ने प्रीलिम्स से भी पूछ रखा है, तो ये वापस बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और एट द सेम टाइम ये Palk Bay वाला जो जियोग्राफिक लोकेशन है, ये एज अ मैप के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपको सब कुछ मालूम होना चाहिए। तो आज की इस क्लास में हम इसी पर चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों, आप सभी का PathFinder पर स्वागत है और आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, जहां पर लेक्चर के उपरांत आपको पीडीएफ अपडेट्स मिल जाएंगे। और इसके साथ ही नीचे दी गई मेरी Unacademy प्रोफाइल है, जहां पर यदि आप मुझसे जुड़े तो मेरे द्वारा बनाई गई जितनी भी फ्री Special Classes हैं उनकी नोटिफिकेशन आपको वक्त के साथ मिलती रहेंगी। तो इससे पहले आगे बढ़ते हैं, आइए देख लेते हैं न्यूज में क्या है। तमिलनाडु सरकार ने dugong conservation reserve Palk Bay में बनाने का फैसला कर लिया है। हो सकता है आप में से बहुत लोगों को ना मालूम हो Palk Bay कहाँ है, तो आप लोगों को दोस्तों मैं दिखा देता हूं। ये वाला जो हिस्सा आप देख सकते हैं तमिलनाडु और श्रीलंका के बीच में, ये वाला हिस्सा दोस्तों Palk Bay कहलाता है। और ये जो नैरो सा पानी का पैसेज है जिसके दोनों तरफ जमीन है, तो ये वाला जो चैनल है दोस्तों इसको कहते हैं पाक स्ट्रेट। दोस्तों ये पाक स्ट्रेट है, ये पाक स्ट्रेट है, ये वाला इलाका Palk Bay है। ये दोस्तों धनुषकोडी एडम्स ब्रिज जिसको कहते हैं, और ये अगर आप देखें तो this is Gulf of Mannar, Gulf of Mannar. तो दोस्तों ये आपको लोकेशन मालूम होना चाहिए। तो दोस्तों वापस आ जाते हैं, तो इसी पर अगर हम देखें तो इसी Palk Bay को तमिलनाडु सरकार ने dugong conservation reserve बनाने का फैसला कर लिया है और लगभग 500 स्क्वायर किलोमीटर का इलाका ये होने वाला है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो wild life institute of India की बात करें तो भारत में उनका 2013 का एक रिपोर्ट है, उसके मुताबिक भारत में बस 200 से 250 डुगोंग बचे हैं। और इनमें से अगर हम देखें तो 150, करीबन 150 इसी Palk Bay और गल्फ ऑफ मन्नार वाले इलाके में पाए जाते हैं। तो इसके साथ दोस्तों ये जो Palk Bay वाला इलाका है ये डुगोंग कंजर्वेशन के लिए बड़ा बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, और साथ ही गल्फ ऑफ मन्नार वाला भी। तो इस इलाके को बचाना बहुत जरूरी है। इसके सिवा दोस्तों आपको बता देता हूं, भारत में डुगोंग अन्य इलाकों में भी देखने मिलता है, जैसे कि ये गुजरात के यहां पर आप देखें तो this is Gulf of Kutch, यहां पर भी डुगोंग देखने मिलता है। इसके सिवा दोस्तों आपको जैसा बताया मैंने, Palk Bay और गल्फ ऑफ मन्नार में मिलता है, और इसके सिवा दोस्तों अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स में ये देखने मिलता है। तो भारत में इन्हीं इलाकों में डुगोंग देखने मिलता है। तो इसमें से Palk Bay बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे इनका ब्रीडिंग ग्राउंड भी माना जाता है, Palk Bay and Gulf of Mannar वाला इलाका। तो दोस्तों डुगोंग अगर हम देखें तो आईयूसीएन के मुताबिक ये वल्नरेबल है, आईयूसीएन स्टेटस इसका वल्नरेबल है, और ये निर्भर करता है अपने सर्वाइवल के लिए सी ग्रास पर। तो दोस्तों ये एक दिन में 40 केजी सी ग्रास कंज्यूम कर लेता है, और सी ग्रास को एज अ इकोसिस्टम भी ये मेंटेन करता है। क्योंकि दोस्तों अगर आप सी ग्रास देखें तो ये वही इकोसिस्टम है जहां पर आप अगर देखें तो फिशिंग, जो फिशरीज होती हैं वो यहाँ पर अंडे देती है और इस वजह से ब्रीड कर पाती है। तो अगर सी ग्रास बहुत बढ़ जाता है तो फिशेज उस पर अंडे नहीं दे पाती हैं। तो इस प्रकार से डुगोंग सी ग्रास को खा के ट्रिम करके इसी लेवल पर रखता है जहां पे फिशेज उस पर अंडा दे पाती है। तो इस प्रकार से पूरा इकोसिस्टम को अगर हम देखें तो डुगोंग इंपैक्ट कर रहे हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल वो इस इकोसिस्टम में प्ले करते हैं, कह सकते हैं कुछ कीस्टोन स्पीशीज जैसा। तो दोस्तों अगर आप देखें तो ये एकमात्र ऐसा हर्बीवोरस मैमल है जो कि समुद्री मैमल भी है। तो मरीन हर्बीवोरस मैमल, समुद्र में रहने वाला, ये एकमात्र है। तो यही यूपीएससी ने भी पूछा है, तो इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो दोस्तों अगर हम देखें तो मैमल सिरेनियन स्पीशीज का प्रकार है। तो अगर हम देखें तो डुगोंग जैसे अन्य सिरेनियन स्पीशीज भी होते हैं जिनको हम कहते हैं मनाटीस। तो अगर हम देखें ये मनाटी, तो एक तो होता है वेस्ट अफ्रीकन मनाटीस, ये जो आप कलर में देख रहे हैं यहाँ पर। वैसे ही देखें तो एक होते हैं अमेजोनियन मनाटीस और एक है वेस्ट इंडियन मनाटीस। तो दोस्तों ये तो होते हैं, पर दोस्तों ये जो मनाटीस है ना, ये सारे के सारे मीठे पानी में या फिर ब्रैकिश वाटर में पाए जाते हैं। लेकिन डुगोंग एकमात्र ऐसा सिरेनियन स्पीशीज है जो कि समुद्र में पाया जाता है, समुद्री पानी में, यानी कि सलाइन वाटर में, खारे पानी में रह सकता है। इसी की प्रजाति का क्लोजेस्ट रिलेटिव था ये स्टेलर सी काउ, जो कि इस वाले समुद्र में आप देख सकते हैं बेरिंग स्ट्रेट है, इस वाले समुद्र वाले इलाके में पाया जाता था, लेकिन हंट करके दुनिया से इसको खत्म कर दिया गया है। तो दोस्तों आपको जैसा मैंने बताया, भारत में डुगोंग बहुत इंपॉर्टेंट है, कुछ ही इलाके में पाया जाता है। तो आपको बताया कच्छ में, गल्फ ऑफ मन्नार में, Palk Bay में और अंडमान निकोबार आइलैंड्स में, तो आपको ये याद होना चाहिए। तो दोस्तों क्या थ्रेट डुगोंग सबसे ज्यादा फेस कर रहा है? तो दोस्तों थ्रेट की अगर हम बात करें तो सबसे बड़ा थ्रेट है सी ग्रास बेड का खत्म होना, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया डुगोंग बस और बस सी ग्रास खाता है, पर सी ग्रास को नुकसान हो रहा है ओशन फ्लोर ट्रॉलिंग से। तो ओशन फ्लोर ट्रॉलिंग एक प्रकार का डिस्ट्रक्टिव फिशिंग है। इसमें क्या किया जाता है कि जो शिप्स होते हैं उससे कुछ नेट्स बांध दिए जाते हैं और उस पर वजन डाल दिया जाता है। तो इस प्रकार से वो नेट ओशन के फ्लोर पे गिर जाता है और उसमें चक्के भी लगे होते हैं और फिर शिप से इसको खींच के घसीटा जाता है। तो इस दौरान जो भी स्पीशीज है, पत्थर हो, मछली हो, बॉटम में रहने वाली कोई मछली हो, कोई भी चीज हो, जो भी नेट के रास्ते में आएगा सबका सब उसमें फंसता जाता है और ओशन फ्लोर भी क्या होता जाता है, टूटता जाता है। तो जो सी ग्रास है वो पूरे तरीके से डैमेज हो जाता है इन चक्कों से, इस वजन से, नेट के वजन से। और उसके बाद वहां पे एक तरफ सी ग्रास में कभी वापस बेड में सी ग्रास नहीं उगते, दूसरे तरफ ये डिस्ट्रक्टिव फिशिंग में जो भी मछली आती है सब पकड़ ली जाती है। फिर जब शिप में नेट खींच के भरा जाता है तो जो शिप नहीं चाहिए, जो मछली नहीं चाहिए होती है, जो अनवांटेड फिश होती है, उसको शिप से उठा के फेंक दिया जाता है। तो इसलिए ये बहुत ही डिस्ट्रक्टिव फिशिंग है और इसको दुनिया से अलग अलग जगह से बैन करना किया जा रहा है। तो भारत में भी कई जगहों से बैंड है। तो सी ग्रास बेड को सबसे ज्यादा नुकसान इसी ओशन फ्लोर ट्रॉलिंग से हो रहा है। दोस्तों अगर हम ह्यूमन एक्टिविटीज की बात करें, इसके सिवा जो डुगोंग को नुकसान पहुंचा रहे हैं वो है हम यहाँ पे हैबिटेट बदल रहे हैं। ओशन का ये आप देखें तो मार्जिनल रीजन्स है, ये मार्जिनल सीज है, तो यहाँ पे बहुत ज्यादा पोल्यूशन हो रहा है, उस वजह से भी वाटर की हाइड्रोकेमिस्ट्री बदल रही है, बहुत ज्यादा फिशिंग हो रही है, इकोसिस्टम को बदल रहे हैं, डुगोंग को मारा भी जाता है, पोचिंग भी होती है, हंटिंग भी होती है, इसके सिवा कोस्टल इलाकों में टूरिज्म भी हो रही है। तो ये सभी बहुत मेजर थ्रेट्स हैं डुगोंग को लेके। तो दोस्तों इस कंजर्वेशन रिजर्व जो कि यहाँ पर बनने वाला है, जो कि आप देखें तो Palk Bay में ये जो कंजर्वेशन रिजर्व होगा ये सिर्फ और सिर्फ डुगोंग के लिए ही इंपॉर्टेंट नहीं है, यहाँ पर दोस्तों अन्य कई और प्रकार के स्पीशीज भी प्रोटेक्टेड होंगे, प्रोटेक्टेड किए जाएंगे, जैसे कि वेल शार्क, जैसे sea horse, green and hawksbill sea turtles, dolphin और सेक्रेड चैंक्स या फिर कॉन्च जिनको कहते हैं शंख। तो शंख भी दोस्तों यहाँ पाए जाते हैं और इन सारे स्पीशीज को भी प्रोटेक्शन मिलेगी इस कंजर्वेशन रिजर्व में। तो दोस्तों इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट था, आपको मालूम होना चाहिए। इस बार के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी डुगोंग के बारे में आपको सब कुछ मालूम होना चाहिए। दोस्तों आज की क्लास पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें and most importantly Pathfinder channel को अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब कर लें। तो दोस्तों इसके सिवा मैं आपको बताना चाहूंगा, जब भी Unacademy आए यूज कोड KC10, क्योंकि जब आप ये कोड यूज करेंगे तो आपको मेरी मेंटरशिप मिलेगी, आपको मेरे द्वारा हैंड होल्डिंग की जाएगी, बेस्ट नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे और जो मेरी गाइडेंस है आपको वो सारे subjects of GS, SA and geography optional में मिलेगी। तो जब भी Unacademy आए, भले प्लस कोर्स लें चाहे आईकनिक लें, यूज द कोड KC10। दोस्तों इसके सिवा आपको बताना चाहूंगा कॉम्बो सब्सक्रिप्शन में दोस्तों इस वक्त जो प्राइस चल रही है एक साल की जीएस ऑप्शन कॉम्बो की 55,199 रुपीज है। ये प्राइस 15 सितंबर तक है, एनुअल प्राइस हाइक आने वाली है, इसके बाद दाम बढ़ जाएंगे। दोस्तों आपको बताना चाहूंगा कॉम्बो सब्सक्रिप्शन में आपको जीएस ऑप्शनल दोनों के लाइव बैचेस मिलते हैं टॉप एजुकेटर्स से, 19 ऑप्शनल सब्जेक्ट्स मिलता है, 101 टेस्ट सीरीज मिलते हैं, prelims, mains, optional, legends wisdom series भी चलाई जा रही है जिसमें आप उनके एक्सपीरियंस से भी सीखेंगे and 20 plus physical books provide किए जाते हैं। तो दोस्तों ये कीमत आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये कुछ ही दिन तक है, 15 सितंबर दोस्तों दाम बढ़ जाएंगे। तो अगर आप लेने का सोच रहे हैं तो वक्त बर्बाद ना करें, KC10 कोड का यूज करें एंड ये 20 बुक्स आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों 10,000 रुपए की इनकी कीमत है, एक साल की सब्सक्रिप्शन है इसमें के साथ ये फ्री हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। अगर आप एक साल की सब्सक्रिप्शन लें तो 20 किताबें जो कि GS 1, 2, 3, 4 को कवर कर रही है, जैसा आप स्क्रीन में देख सकते हैं नीचे की ओर। इसके सिवा दोस्तों लोन भी अवेलेबल है, अगर आप Unacademy सब्सक्रिप्शन नहीं अफोर्ड कर पा रहे हैं तो लोन के लिए नीचे लिंक दी गई है, उसको फिल करें, KC10 code and Kinjal Choudhary educator name को भरें।
दोस्तों आइकनिक एंड प्लस की जो सब्सक्रिप्शन की अगर आप इंडिविजुअली ले रहे हैं तो आप कॉस्ट देख सकते हैं। एक साल की प्लस सब्सक्रिप्शन की कीमत है चौवालीस हज़ार पाँच सौ पचास रुपये, दो साल की चौसठ हज़ार आठ सौ रुपये, दो साल की आइकनिक की कीमत है एक लाख चार हज़ार एक सौ पचहत्तर रुपये। ये सारी सारी कीमतें तब हैं जब आप KC10 कोड का इस्तेमाल करते हैं। ऑप्शनल सब्सक्रिप्शन की दोस्तों एक साल की कीमत है चौबीस हज़ार सात सौ पचास रुपये। और दोस्तों टेस्ट सीरीज भी आपको मिल रही है, KC10 कोड का यूज करें, फ्री टेस्ट सीरीज का फायदा उठाएं। 8 सितंबर से दोस्तों नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं, तो वक्त बर्बाद ना करें, जल्दी से जाएं Unacademy सब्सक्रिप्शन लें, KC10 कोड का इस्तेमाल करें। Thank you so much for joining, have a great day, let's crack it.